मुंबई के बांद्रावरली सीलिंग पर भयानक हाथसे में पांच लोगों की दर्दनाक मौत हो गई है जबकि आठ लोगों के घायल होने की खबर सामने आई है हाथसे में एक अम्बूलेंस सहित तीन कारों की जबरदस्ट टक कर हुई है गाड़ियों की स्थिती देख कर ही अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये हाथसा कितना भयानक था जानकारी के मुताबिक बांदरा वरली सीलिंग पर सुबह तीन बजे के आसपास में एक कार हादसे का शिकार हो गई थी और इस कार हादसे में घायलों को इलाज के लिए ले जाने के लिए वहाँ पर एक अम्बूलेंस को बुलाया गया था मगर इसी दावरान एक के बाद एक तीन कारे अम्बूलेंस से टकरा गई ये टकर इतनी जबरदस्त थी कि इसमें कुल 13 लोग घायल हो गई घायल हुए लोगों को हॉस्पिटल भेजा गया जिसमें से 5 लोगों की मौत हो गई है जबकि 8 लोग घायल हुए घायलों का इलाज मुंबई के अलग-अलग हॉस्पिटल चल रहा है मुंबई के 15 लोग घायल बताये जा रहे हैं कर दो घायल हुँ यायल हुए और लोग